हमारी संस्कृति, हमारे संस्कार, सदा रहे हमारे संस्कृत, भारत की परातन गाथाएं और महान संतों की वाणी, सब्स्क्राइब करें तिलक गथाएं नहीं, उठाओ इसे, नहीं दे गमर बाबा, उठाओ वसापा, उठाओ, नहीं बाबा, हरे राम, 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 हरे, हरे, कुछन, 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 हरे, कुछ स्वामी जी है साइन बाबा इन्हीं के अवतार है साइनात इन्हीं के अवतार है हाँ महालसा पती जी कहीं साल पहले की बात है श्री शैलप के केले के वन में एक लकड हारा आया अवतार में में एक लखाए हारा आया आया मरे जन्हीं के अवतार है साइनात इन्हीं के अवतार आया आया है हुआ हुआ है हुआ है हुआ हुआ है चीटियों के घर में से लिए रोश्णी अरे देवा है चीटियों के घर में कोई सादू तपस्या तो नहीं कर रहा है हुआ है हुआ है स्वामी जी प्रणाओ मुझे माहफ कीजिए स्वामी जी मुझे गल्ती हो गए मेरे कुल हड़ी मेरे हाथ से गिर गए गुरूर ब्रह्मा गुरूर भिष्णू गुरूर देवो महेश्वारा गुरूर साथ्वा अरभ्रूंग प्रकट होने की बाद अक्कल कुट स्वामी जी ने पूरे भारत का ब्रह्मन किया वो कल्गत्ता गए पंजाब गए तीर थियात्रा करते हुए वो देवल ग्राम आये देवल ग्राम से राजूर और फिर राजूर से पंधरपूर पंधरपूर से मंगल वेडा आये मंगल वेडा में वसापा तेली रहता था गोला भाला गरीब निश्पाप एक दिन वो लकडियां काटने के लिए जंगल में गया जिगंबर बाबा आप तो काटों पे लेटे हैं कैसे हो वसापा अब आप मुझे जानते हैं बाबा आप जरूर कोई सिद्ध पुरुश है क्या आप मुझे भगवान के दर्शन कराएंगे निखंबर बाबा निखंबर बाबा तुम्हारा कल्यान हो वसापा मुझे बचाइए यह साप अच्छानक यहां कांस आ गया यह तुम्हें मिलने आये वसापा उठालो उसे क्या साप उठालो हाँ वसापा उठालो तुम्हारा कल्यान होगा वसापा उठाओ इसे नहीं देगमर बाबा उठाओ उठाओ अब इसे लेकर घर जाओ तुम्हारा कल्यान होगा वसापा क्या हो गया है आपको जंगल में किसी ने आपसे कहा साप उठा लो तो आप साप उठाकर घर ले आए अरे किसी और गहरे ने नहीं कहां ने कहां दिगंबर बाबा ने कहा है और अपनी पत्नी की बात तो कभी सुनी नहीं और उस बाबा की बात सुनी ही नहीं बल्कि जट से मान बिली और लिया इस मुसीवत को घर अरे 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 यह साब तो छलांगे लगा रहा है बाहर आ रहा है लाटी उठाओ जल्दी अरे यह तो सोने का साफ है दिगंबर बाबा ने मुझे कहा था साफ उठा लो कल्यान होगा मैं बेवकूफ उनकी असलियत को पैचान ना सका सामने इश्वर थे और मैं उनसे कह रहा था मुझे मुझे इश्वर के दर्शन करा दीजिया विए दिगंबर बाबा आप अफिए आपकर दर्शन करने हैं दिगंबर बाबा इगंबर बाबा अब प्रणाव बाबा और साप चाहिए नहीं साप नहीं रिपा करके आप मेरे घर चलिए मुझे जाना होगा मैं अब आपको कहीं नहीं जाने दूगा जिद मत करो आशू मत बहाओ बसापा मैं सदा तुमारे साथ हूँ मुझे जन कल्यान जन जागर्दी के लिए जाना होगा कोई मेरा इंतजार कर रहा है लोग संभ्रम में हैं उनकी संभ्रम वास्ता दूर करके उन्हें अध्यात्मिक मार्ग दर्शन कराना होगा और सबसे बड़ी बात मंगल जिठा मेरा कारेक शेत्र नहीं है वसापा अपने घर ग्रिष्टी में ध्यान दो परमार्थ की और मन लगाओ परमात्मा का ध्यान करो तुम्हारा कल्यान हो वसापा कि यहां से सोलापूर गये सोलापूर से अक्कल कोट गये महाराज अक्कल कोट में उन्होंने साहें बाबा जैसे ही चमतकार किये लोगों का मार्ग दर्शन किया पीडोतों का उद्धार किया अंद विश्वासियों की आँखें खोल दी अक्कल कोट रियासत के राजा मालोजी भी उनके भक्त थे अक्कल कोट उनका कारिक्षेत्र था इसलिए वो अक्कल कोट स्वामी के नाम से प्रसिद्ध हुए इस समय स्वामी समर्थ हमारे सामने खड़े माल सा पतिजी साई कथा अनंत है साई नाम अनमोल जनम सफल हो जाएगा साई साई बोल सुखधा धनधा साई राम साई शाव गुनधाम यशधा साई राम साई शाव ओ भदबचलत दीन बदो बाबा तुझे प्राव साई बाबा की तरह अकलकोट स्वामी भी यही कहते थे एंकार का त्याग करो विनम्र हो जाओ और गुरूर छोड़ दो श्री स्वामी समर्द के अकलकोट आने के बात की घटना है ये अब हर तरफ हर दिशा में यही चर्चा हुआ करती थी अकलकोट में अवतारी पुरुष आये हैं इसलिए दस्वु दिशाओं से लोग श्री स्वामी समर्द के दर्शन के लिए आते थे कॉंडू नाना भी अपने छोटी बेटी के साथ दर्शन करने आये बैबा प्याश लगी है अहाँ घणेश चापा कर यहाँ है यहां तुम्हें पानी मिल जाएगा आओ बेटा ड़्यकरिटी के अड़ draft मीचरो हुल बेटको अ Crispy तुम्हारी हिम्मद कैसे हुई मेरे हैंद पानी पीने काई इसे मैने बनवाया है तुम्हारे बापने नहीं प्लाडी इस नहीं पानी मेरे बाबा को इस नहीं बापकाज तुम ये क्या कर रहे हो Jane, darling, इसने हमारे हैंद पानी प्याए हाँ दे ही सारा पानी खंद खार दिया जल्दी बाहर निकले तो बाद मारूंगा, भुटी एजिएट आपने बाबाबा को आपने बाबा को बारा? अकल कोट स्वाविया को कभी मार्त नहीं करेंगे आपने खार अपने ठाप नहीं करेंगे गीए पिसना है आओ गमेशा प्रस पर गई नाज है आओ गनेश स्वामी समर्थ बाबा जी से आशिर्वाद लेते हैं आप जाएए मैं नहीं आऊंगा क्यों आप स्वामी समर्थ जी की इतनी भक्ति करते हैं फिर भी इन्हों ने आपकी रक्षा नहीं की क्यों कि कॉंडू नानब गणेशाज मुझसे रूठा है गणेश चलो लंगडी खेलते हैं स्वामी जी आप भी लंगडी खेलते हैं अगरेशा कि आप कि आप कि अ कि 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 अच्यानक तुम लंगडाने क्यों लगें पाता नहीं जेन डालिंग अच्यानक मेरे पेर में दर्द होने लगा है तो क्या तुम चल नहीं सकते हैं कि अच्याव कि अच्यानक आप अच्याव प्लीज आप दो डॉक्तर भाबा आप ने एक बात देखी क्या तो आप स्वामी शमर्ट लंगडी खेल रहे थे वैसे वह गोरण साब भी लंगडी खेल रहा था महालसा पती जी जो बात गणेश चैसे छोटे बच्चे के ध्यान में आई थी वो बात बॉबगर और उनकी मेम साब की समझ में नहीं आई थी दूनों डॉक्टर से दवादारु कर रहे थी डॉक्टर से पैर के जखम का दर्थ कम नहीं हो रहा था इसलिये उन्होंने शीर्डे के वैद्यू से दवा मंगवाई। लेकिन पैर का दर्थ कम नहीं हुआ बलकि जखम और ज्यादा दर्थ कर ने लगा था बॉब काट का पैर साडनी लगा तो डॉक्टर ने कहा पैर काटना पड़ेगा तब मीम सहाब की आँखें खुल गई आपके मेरे बाबा को बारा अकल गोट स्वावे आपको कभी बास्ति करेंगे कि यह बॉब तुमने उस बच्चे के फादर को कौन सी लात मारी थी कि क्या चालती हो तुम मेरी भात मानोगे तुम्हें श्री स्वामी समर्थ की शरण में जाना चाहिए तुमने उनके भग को लात मारा है इसलिए तुमारे पैर में दर्द हो रहा है तुम तुम इन इन बात में विश्वास करती हो हालात ही ऐसे हैं जिया बाब हमने कितने इलाज करवाए कितने स्पेशलिस्ट को दिखाया फिर भी तुम्हारा पैर ठीक नहीं हुआ यहां के लोग श्री स्वामी समर्थ को गौज मानते है तो हम क्यों न स्वामी समर्थ के शरन में जाएं स्वामी समर्थ महराज की जै अब क्यों आयो मेरे पास किस बात का अंकार है तुम्हें पानी पीने वाले को लात मारते हूं दुनिया में तुम जैसे लोग गंदगी फैलाते हैं कुणु नाना नहीं जाओ चले जाओ यहां से मैं जानते हूं बाबा कि मेरे पती से बहुत बड़ी भूल हुई है फिर आप तो दयालू है शर्नागत वत्सल है आप इन्हें माफ कर दीजिए अपनी इस बेटी पर कृपा कीजिए हम आपकी शेरन में आये हैं मेरे पती को बचाईए बचा लीजिए मेरे पती को कृपा कीजिए बाबा कृपा कीजिए स्वामी महराज कर दो ना इसे माफ बेचारी कितना रो रही है लेकिन इसी ने तो तुम्हारे पिताजी को लात मारी थी उसकी सजा तो इसे मिल गई है स्वामी महराज बच्चे में भगवान होता है जब भगवान किसी को माफ कर दी तो मैं कौन होता हूं से माफ करने वाला मतलब आपने बाब गाच को माफ किया स्वामी महराज शिरी स्वामी समर्द की यही तो महिमा है जिस पैर को डॉक्टरों ने काटने के लिए कहा था वो पैर उनकी कृपा से ठीक हो गया अंग्रेज अफसर बॉबकार अपनी पतनी के साथ हर रोज श्री समर्द के दर्शन करने के लिए आने लगे करनल वॉलपोर्ट नाम का गोरा अक्कल कोट आया था तो उसने श्री स्वामी समर्द महराज के बारे में बुला था मैंने अक्कल कोट में भगवान को देखा है अगर वहीं वॉलकोट यहां श्रीडी में आ जाता और साइं बाबा के दर्शन करता तो वो कहता कि मैंने श्रीडी में भगवान के दर्शन किये सबका मलेक ही काई बाबा झार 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 झार